Dear student, we have to discuss about the traditional practices and the sustainable development. देखें, sustainable development के अंदर हमने एक नई सोसाइटी का कंसेप्ट बनाया, एक नए लिविंग स्टाइल का कंसेप्ट बनाया, एक ग्लोबल विलेज का हमने आइडिया दिया। हमने डेवलपिंग और डेवलप कंट्री की जो प्रैक्टिसेस हैं उनको हमने अलाइन करने की कोशिश की। अब इसके अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है वो हमारे ट्रेडिशंस हैं, हमारा कल्चर है। अब जो हमारे ट्रेडिशनल कल्चर हैं वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अब किसी भी सोसाइटी के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है वो उसके कल्चर पैराडाइम्स होते हैं। अब कल्चर पैराडाइम्स जो हैं वो इंटरनेशनल पैराडाइम्स में कुछ कल्चर पैराडाइम्स वो उसमें फिट इन आते हैं, कुछ नहीं फिट इन आते। अब जो फिट इन नहीं आते उनको ड्रॉप करना है, जो फिट इन आते हैं उसको हमने कंटिन्यू करना है। हमारा इन्वायरमेंट सिस्टम जो है, हमारे कल्चर के अंदर इन्वायरमेंट सिस्टम की केयरफुलनेस जो है वो इम्पॉर्टेंट है। हमारे बड़े बुज़ुर्ग या हमारा कल्चर जो है या हमारी फैमिलीज या हमारा सिस्टम जो है वो हमारे इन्वायरमेंट को जो है नीट एंड क्लीन रखने पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं। ये एक पॉजिटिव पार्ट है, इसे कंटिन्यू होना चाहिए। उसके साथ हमारी टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट है। अब टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट के साथ हमने अलाइनमेंट करनी है, उसके अंदर फिर कल्चरल कुछ पैराडाइम जो इफ़ेक्ट होते हैं उनको हमें छोड़ना पड़ेगा। अब देखें, हमारी ट्रेडिशन जो है उनमें भी चेंज आ रही है। अब उस चेंज लाने के लिए हमें ज़रूरी है कि ये चेंज नीचे कम्युनिटी से ऊपर कम्युनिटी डेवलप करने तक ये नीचे से चेंज लेके आई जाए। यानी आज का जो बच्चा है उसके जो कल्चर पैराडाइम फिट करने हैं, उनके जो गुड्स एंड बैड्स बनाने हैं, उनकी जो ट्रेडिशंस बनानी है, उन ट्रेडिशंस की अलाइनमेंट होनी चाहिए एसडीजीज़ के साथ। अगर तो वो अलाइनमेंट बनती है, उस वो जो प्रैक्टिसेस हैं वो अलाइनमेंट के साथ आते हैं, उनको तो हमें कंटिन्यू करना है। और वो अलाइनमेंट जो उसके साथ नहीं होती, जैसे जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है या जेंडर प्रैक्टिसेस हैं या जेंडर पॉलिसीज़ है, उनके ऊपर हमने पहले भी बात की कि जो है ना जैसे मेल जो है ना वो डोमिनेंसी है।
फीमेल जो है उनकी एजुकेशन का, उनके एजुकेशन के इश्यूज़ हैं, इसे हमें कंटिन्यू करवाना है कल्चर के अंदर चेंज के साथ। और वो कंटिन्यू क्या करवाना है कि फ़ीमेल को भी हमने उतना एम्पावर करना है जितने हमारे पास मेल है। अब देखें ये एक चेंज है सोसाइटी के अंदर, कल्चर के अंदर, ट्रेडिशंस के अंदर। अब जैसे हमारे पास हमारे ईस्टर्न कल्चर की हम बात करते हैं, यहाँ पे मेल डोमिनेंसी है। हमारा जो ऐसी चीज़ें हैं उनके मुताबिक जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जो है ना उसको डिस्करेज करना है। अब देखें ये ये वो पॉइंट है जहाँ पे हमने उसको चेंज करना है। यानी हमारी ट्रेडिशन क्या है, अब इसको मैं एक आप एग्जांपल कर समझाने की कोशिश करूँगा, होपफुली आप उससे अच्छे तरीके से समझ लीजिए। हमारी प्रैक्टिसेस क्या है हमारी सोसाइटी की, हमारी मेल डोमिनेंसी है। एस डी जीज क्या कहता है, वो कहता है जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए, वो फीमेल एम्पावरमेंट की बात करता है। अच्छा, अब इसका मतलब है कि हमारी जो ट्रेडिशन होगी उसमें जो मेल डोमिनेंसी होगी वो कंटिन्यू नहीं करेगी, फीमेल एम्पावरमेंट जो होगी वो कंटिन्यू करेगी। अच्छा, अब ये फीमेल को एम्पावरमेंट करने के लिए हमारे ट्रेडिशन के अंदर हमारे कल्चर की एक्सेप्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। अब जब तक हम इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे उस वक्त तक हमारी डोमिनेंसी नहीं ख़त्म होगी। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मैं मैं एक कल्चर के पैरामीटर्स की बात कर रहा हूँ, एक डिटर्मिनेंट्स की बात कर रहा हूँ, उससे आपको बाकी सारे डिटर्मिनेंट्स ऑटोमेटिकली आपको उससे अंडरस्टैंड हो जाएंगे। एक डिटर्मिनेंट जो ट्रेडिशन की बात की है या एक डिटर्मिनेंट हम कल्चर पैरामीटर्स की बात करते हैं और वो कल्चर पैराडाइम्स है हमारे पास मेल डोमिनेंसी। मेल डोमिनेंसी जो है वो हमारे एस डी जीज के साथ कंट्राडिक्शन है। एस डी जीज क्या कहता है, वो कहता है फीमेल एम्पावरमेंट, जेंडर इक्विटी की बात करता है। जब हमने जेंडर इक्विटी को लेके जाना है तो इसका मतलब है कि जो हमारे पास ट्रेडिशन है, जो हमारे कल्चर का पैरामीटर है मेल डोमिनेंसी का, उसे हम ख़त्म करना पड़ेगा और फीमेल एम्पावरमेंट का और जेंडर इक्विटी का जो है वो इसके अंदर डेवलप करना पड़ेगा। और आज हम अगर इसके अंदर डेवलप कर देंगे तो वो जो हमारे पास फ्यूचर सोसाइटी है उसमें आज से पंद्रह बीस साल बाद ये बात मालूम हो चुकी होगी कि मेल डोमिनेंसी कभी हुआ करती।